तो आपको बता दें कि कल फ्लोर टेस्ट हुआ था और फ्लोर टेस्ट में सदन में बीजेपी हार गई है और कमलनाथ सरकार अब पांच साल के लिए आश्वस्त है। इसी इन्हीं सब मुद्दों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ न्यूज रूम से लाइव संदीप सेन जुड़ गए हैं। संदीप, बीजेपी को कहीं ना कहीं बड़ा झटका लगा है और आज अगर बात की जाए प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह वो मैराथन बैठकें करेंगे, तो क्या लगता है कि अब बीजेपी क्या कुछ रणनीति बनाएगी?
जी बिल्कुल, देखिए कल जिस तरह से फ्लोर टेस्ट हुआ, मैं कहीं ना कहीं सरकार की जीत हुई है, बहुमत सिद्ध किया है सरकार ने। उसके बाद जो दो विधायक हैं बीजेपी के वो पाले से खिसके हैं और इसके बाद जो बीजेपी को जो झटका लगा है उसके आधार पर कहा जा सकता है कि किस तरह से जो है बीजेपी का जो सियासी गणित है वो फेल हुआ है। देखने वाली बात ये होगी कि कल रात में ही राकेश सिंह जो हैं वो पहुंच गए थे बीजेपी मुख्यालय और ताबड़तोड़ उन्होंने बैठकें की है। शिवराज सिंह चौहान के घर भी पहुंचे थे राकेश सिंह। इसके बाद नेता प्रतिपक्ष गोपाल भार्गव को भी उन्होंने तलब किया था। प्रदेश भाजपा मुख्यालय में इसको लेकर बैठक भी की गई थी। जी
संदीप, बीजेपी के दो विधायक बागी हो गए और उन्होंने कमलनाथ सरकार को वोट किया है सदन में। अगर देखा जाए कि किसी ये जो वोट किए गए किसी अंतरकला की वजह से किए गए हैं, हालांकि दोनों विधायकों जिन्होंने वोट किया है उन्होंने क्षेत्र में विकास का हवाला दिया है।
हेलो,
क्या अगर बीजेपी की सरकार आती तो क्षेत्र में विकास नहीं होता?
आवाज नहीं आ रही भाई, किसी का किसी का फोन आ रहा क्या?
तो आपको बता दें कि कर्नाटक में कांग्रेस से जेडीएस सरकार गिरने से भाजपा काफी उत्साहित है, तो वहीं मध्य प्रदेश में बीजेपी को बड़ा झटका लगा है और कल फ्लोर टेस्ट हुआ था विधानसभा में। विपक्ष के नेता गोपाल भार्गव ने सुबह विधानसभा में मुख्यमंत्री को चुनौती दी कि पार्टी के नंबर एक और दो आदेश दें तो 24 घंटे में सरकार गिरा दी जाएगी। इसके पांच घंटे बाद ही कमलनाथ सरकार ने अपनी ताकत दिखाई और बहुमत सिद्ध कर दी है। अब पांच सालों तक कमलनाथ सरकार आश्वस्त है। तो वहीं आपको बता दें कि विधानसभा में आपराधिक कानून बिल 2019 पर चर्चा के दौरान भाजपा ने बिल का समर्थन भी किया। बावजूद इसके बसपा विधायक संजीव सिंह कुशवाहा ने बिल पर अचानक डिवीजन मांग ली है। फिर बिल पर वोटिंग हुई तो इसके समर्थन में 122 वोट बहुमत में जो पड़े वो कमलनाथ सरकार के हित में थे। इसमें कांग्रेस के 113, दो बसपा, एक सपा, चार निर्दलीय और मैहर से भाजपा विधायक नारायण त्रिपाठी और ब्यौहारी से विधायक शरद कोल के क्रॉस वोटिंग से ये वोट शामिल किए गए। एक बार फिर से संदीप हमारे साथ न्यूज रूम से लाइव जुड़ गए हैं। संदीप, बीजेपी को बड़ा झटका लगा है, कांग्रेस कमलनाथ सरकार जीत गई है और बीजेपी के दो विधायक बागी हुए हैं जिन्होंने कांग्रेस के पक्ष में वोट किया। हालांकि उन्होंने हवाला दिया है कि उनके क्षेत्र में विकास कमलनाथ सरकार करेगी। अगर बीजेपी की सरकार आती तो क्या विकास नहीं होता?
जी बिल्कुल, देखिए सवाल आपका वाजिब है कि जिस तरह से बीजेपी जो है वो दो विधायक उनके कांग्रेस के पाले में गए हैं और विकास जो है उसका वादा कमलनाथ सरकार ने उन, उनकी क्षेत्र की जनता से जो किया है और विधायक इसके इसके फेवर में थे कि कमलनाथ सरकार के रहते हुए उनके क्षेत्र का ज़्यादा विकास हो सकता है। इसी के चलते वो जो उन्होंने दल बदल किया है या कल जिस तरह से सरकार का साथ दिया है उसको लेकर देखने वाली बात ये होगी कि दोनों ही विधायक अब कितने कितना विकास अपने क्षेत्र का कर पाते हैं और कितनी उम्मीदों पर खरा उतर पाते हैं। जी रितु।
संदीप, ऐसा नहीं लगता है कि गोवा से कर्नाटक और कर्नाटक से अब भोपाल आकर मानसून रुक गया है, थम गया, थम सा गया?
जी बिल्कुल, देखिए गोवा और कर्नाटक की स्थिति कुछ अलग थी और मध्य प्रदेश की अगर बात की जाए तो यहाँ का सियासी गणित कुछ और है। अगर मध्य प्रदेश की बात की जाए तो 114 विधायक कांग्रेस के पास हैं, जबकि कर्नाटक में मात्र 78 विधायक उनके पास थे और गोवा में सिर्फ 17 ही विधायक उनके खेमे में थे। लेकिन यहाँ का सियासी गणित थोड़ा सा अलग है और मध्य प्रदेश में जो 116 का बहुमत का आंकड़ा है उससे मात्र दो कदम दूर कांग्रेस थी।
जी
अब जो बीजेपी के दो विधायक आ गए हैं और इसके पहले चार निर्दलीय समेत सपा और सपा का एक और बसपा के दो विधायक जो हैं वो सरकार का साथ पहले से ही दे रहे थे और अब दो भाजपा के विधायकों के आने से जो बहुमत का आंकड़ा है धीरे धीरे कांग्रेस की तरफ बढ़ गया है। और अब देखना होगा कि लगातार जो बीजेपी आरोप लगाती रही थी कि कमलनाथ एक एक्सीडेंटल सीएम है या फिर कांग्रेस की सरकार एक लोली लंगड़ी सरकार है, अब देखना होगा कि बीजेपी का क्या स्टैंड होता है, क्योंकि बीजेपी का पूरी तरह से जो सियासी रणनीति है या विधानसभा को लेकर जो भी उन्होंने रणनीति बनाई थी, बीजे दोनों ही दलों ने पहले विधायक दल की बैठक की थी बजट सत्र से पहले या विधानसभा जब भी होती है उसके पहले दोनों ही दल अपने अपने विधायकों के साथ बैठक करते हैं। तो इस बार कुल मिलाकर बीजेपी का जो फ्लोर मैनेजमेंट है या फिर जो भी जो उनका गणित था विधानसभा चुनाव के पहले, पूरी तरह से उनका मैनेजमेंट फेल यहाँ पर साबित हुआ है। और कहीं ना कहीं कांग्रेस का जो मैनेजमेंट है पूरी तरह से अपना जो सिक्का है कल वो देखने को मिला। और जो कहा जा रहा है कि दोनों ही पुराने कांग्रेसी थे, चाहे मैहर से नारायण त्रिपाठी की बात की जाए या फिर बिहारी से शरद कोल की, दोनों ही पुराने कांग्रेसी रहे हैं। और इसके पहले अगर बात की जाए ऋतु तो कुछ इसी तरह के नज़ारे पंद्रह साल जब भाजपा की सरकार रही तब भी देखने को मिले थे, चाहे चौधरी राकेश सिंह की बात की जाए या फिर नारायण त्रिपाठी की, ये सभी कांग्रेस में हुआ करते थे। और जब भी इस तरह का सदन में सियासी गणित आता था या जब भी किसी सत्र में, तो सत्र में कहीं ना कहीं जो बात होती थी या विपक्ष जो है, विपक्ष में बैठी उस समय की कांग्रेस अविश्वास प्रस्ताव लेकर आती थी, तब भी ऐसे ही नज़ारे सदन में देखने को मिलते थे और कांग्रेस के एक दो विधायक छिटक कर भाजपा के खेमे में आ जाते थे।
जी।
तो कुल मिलाकर अब जो है नज़ारा और तस्वीर पूरी तरह से 2019 में बदल चुकी है। अब कांग्रेस की सरकार है और भाजपा के विधायक कांग्रेस के साथ जुड़ रहे हैं। जी रितु।
संदीप, जब तक फ्लोर टेस्ट नहीं हुआ था तब तक शिवराज सिंह का एक बयान सामने आया था कि अगर कांग्रेस हार जाती है तो उसकी खुद जिम्मेदार कांग्रेस होगी, और अब जब बीजेपी हार गई है और कांग्रेस की जीत हुई है, पांच साल तक आश्वस्त है कांग्रेस, तो लगता नहीं है कि पहले शिवराज सिंह चौहान को अपनी ही पार्टी के जो विधायक है उन संयम रखकर उन्हीं के साथ बैठ के करने कर कर समझाइश देनी चाहिए थी?
देखिए रितु, यहाँ जीत और हार का सवाल नहीं है। सवाल इस बात का था कि सरकार पाँच साल तक कैसे चलेगी, क्योंकि लगातार विपक्ष आक्रामक था और आक्रामकता के साथ कल भी शुरुआत हुई थी सुबह सुबह विधानसभा की, और नेता प्रतिपक्ष गोपाल भार्गव का भी बयान आया था कि अगर बीजेपी के नंबर एक और दो इशारा कर दे तो सरकार जो है शाम तक गिर जाएगी। लेकिन पूरी तरह से पासा उल्टा पड़ा और शाम होते होते जो कर्नाटक को लेकर बीजेपी के नेताओं के बयान आ रहे थे, जो लोकतंत्र की जीत वहां पर बताई जा रही थी, लेकिन शाम होते होते जब मध्य प्रदेश की तस्वीर बदली तो इसे लोकतंत्र की हार बताने में कोई भी बीजेपी नेता पीछे नहीं जो पीछे नहीं रहा। शिवराज सिंह चौहान की अगर बात की जाए तो कल कई विधायकों ने उनसे मुलाकात की है और साथ ही साथ कहीं ना कहीं जो आला कमान है उन्होंने भी रिपोर्ट जो है वो तलब की है। और इसके पहले भी चूंकि भाजपा से भाजपा विधायक दल की बैठक के बाद आला कमान ने सत्र को लेकर बातचीत की थी कि सब कुछ सब कुछ ठीक है या नहीं है। मध्य प्रदेश के सियासी हालचाल को लेकर आला कमान ने पहले भी रिपोर्ट तलब की थी। सब बीजेपी के सभी सीनियर लीडर्स ने यही कहा था कि नहीं, सब कुछ ठीक है। लेकिन अब जब तस्वीर बदली है तो आज देखना होगा कि rakesh singh जो है प्रदेश अध्यक्ष, कल रात ही वो उन्होंने आनन फानन में उन्हें भोपाल आना पड़ा और रात में ही वो प्रदेश मुख्यालय पहुंचे और कई जो सीनियर लीडर हैं सबसे मुलाकात की है। और आज भी देखना होगा कि किस तरह से बीजेपी जो है अब डैमेज कंट्रोल कर पाती है और किस तरह का जो रणनीति होगी, क्योंकि आला कमान ने रिपोर्ट तलब की है। जो कार्यवाहक अध्यक्ष जेपी नड्डा और प्रदेश प्रभारी बीएल संतोष दोनों ने ही रिपोर्ट तलब की है और शाम तक बीजेपी मध्य प्रदेश संगठन को ये रिपोर्ट देनी है। तो देखना होगा कि किस तरह से डैमेज कंट्रोल प्रदेश भाजपा का नेतृत्व कर पाता है। जी
संदीप, आपसे आखिरी सवाल, अब बीजेपी का अगला क्या कुछ कदम होगा? क्या बीजेपी कोई रणनीति बनाएगी, क्योंकि बीजेपी अब चुप बैठने वाली तो नहीं है?
जी बिल्कुल, देखिए बीजेपी रणनीति में पहले ही फेल हो चुकी है, लेकिन अब बीजेपी चाहेगी कि जिस तरह का जो गणित है, चूंकि 109 विधायक थे, एक विधायक जो है वो सांसद बन चुके हैं खरगोन से, तो 108 विधायक वैसे भी बीजेपी के पास थे और अब दो जब विधायक यहाँ से कांग्रेस की तरफ रुख किया है तो 106 विधायक बचते हैं।
जी।
अब जो बीजेपी का कुनबा है उसे कैसे जोड़ा जोड़ा जा, जा सके या एकजुट रखा जा सके, इसकी रणनीति पर विचार होगा। हालांकि जिस तरह के सियासी बयान आ रहे हैं, पूर्व मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने भी यही कहा है कि कांग्रेस ने खेल शुरू किया है, खत्म वो करेंगे। तो कुल मिलाकर इस तरह के बयान जब सामने आते हैं, लेकिन आला कमान ने रिपोर्ट तलब की है। बयानबाजी सियासी एक अलग बात होती है, लेकिन जिस तरह से ठोस रणनीति पर कांग्रेस ने काम किया है, अब उसी रणनीति का जवाब कैसे बीजेपी दे पाती है, ये देखने वाली बात होगी। लेकिन निश्चित तौर पर ये सत्र काफ़ी अहम रहा कांग्रेस के लिए। लगातार फ्लोर टेस्ट की बात कही जाती रही, लेकिन कमलनाथ सरकार ने बहुमत साबित किया और निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं उनके रणनीतिकार जो हैं वो भी इस बात में सफल हुए हैं कि और पूरे प्रदेश की जनता को या सियासत सियासतदानों को ये जरूर संदेश देने में सफल हुई है कांग्रेस कि कांग्रेस की सरकार स्थिर है और पूरे पाँच साल चलेगी। और अब देखना होगा कि विपक्ष जो है वो किस तरह से इसका जवाब दे पाता है या फिर रणनीति बना पाता है, क्योंकि अभी तो जो सियासी हालात हैं वो पूरी तरह से कांग्रेस के पक्ष में दिखाई देते हैं। जी रितु।
चलिए संदीप, आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत शुक्रिया। तो आपको बता दें कि कल फ्लोर टेस्ट हुआ था सदन में और जहां बीजेपी की हार हुई और बीजेपी के दो बागी विधायकों ने क्रॉस वोटिंग कर कमलनाथ सरकार की बहुमत सिद्ध कर दी है।